हेलो एवरीवन, जैसे आप सबको पता है कि JKSSB ने vlw का ऑफिशियल सिलेबस जो डिक्लेयर कर दिया है और उस ऑफिशियल सिलेबस में डिफरेंट पार्ट्स हैं, डिफरेंट कंटेंट्स हैं, जिसमें से ऑलरेडी सतीश सर ने आपको बोला हुआ कि मैं जो कंटेंट आपको पढ़ाऊँगा वो किसका पढ़ाऊँगा, मैं आपको वो आपको मैं जियोग्राफी जो है उसका जो पोर्शन उसको मैं आपको कंप्लीट करवाऊँगा। अब जियोग्राफी में सिलेबस में काफ़ी चीज़ें जो है वहाँ पे मेंशन की गई, जिसमें कि सबसे पहला जो आपका है उसमें आपका political and physical division of India का अभी मैं आपको इंट्रोडक्शन पार्ट ही बता रहा हूँ, क्योंकि ये टॉपिक जो है काफ़ी डीप टॉपिक्स हैं और इनमें काफ़ी ज़्यादा बेसिक और काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन हैं। तो मैं अभी आपको एक इंट्रोडक्टरी पार्ट ही पढ़ाऊँगा इसमें कि इंट्रोडक्टरी में हम किस तरह से थोड़ा सा लेक्चर देंगे। उसके बाद जब आपकी लेक्चर सीरीज प्रॉपर स्टार्ट हो जाएगी फिर हम उसमें डे वाइज या वीकली वाइज क्या करेंगे, दो दो टॉपिक्स आपको पढ़ाएंगे जिसमें आपके दूसरे सब्जेक्ट्स भी चलते रहेंगे साथ साथ में। तो जो सिलेबस मुझे मिला है तो उस सिलेबस को मैं प्रॉपर तरीके से कोशिश करूंगा कि कंप्लीट करूं जल्द से जल्द। अगर वो डिपेंड करता है कि हमारा जो सिलेबस इसमें जियोग्राफी के रिलेटेड है, जैसे political and physical division of India, उसके साथ हमारा क्लाइमेट है, क्लाइमेट के बाद हमारा ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन है, उसके बाद हमारा लेक्स हैं और रिवर्स हैं। तो ये सारा का सारा जो है ये जियोग्राफी ऑफ इंडिया का पार्ट है, एज वेल एज जो हमारा पॉलिटिकल वाला पार्ट है वो किसका, हमारा वो हमारा पॉलिटिकल जियोग्राफी का पार्ट है। ओके, तो अब हम इसमें सबसे मेन चीज़ जो दो चीज़ें हमें याद रखनी है, एक तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि जो पॉलिटिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया है, तो पॉलिटिकल डिवीजन असल में होती क्या, क्योंकि आप लोगों ने काफ़ी पढ़ा भी होगा, काफ़ी यूट्यूब से देखा भी होगा, और ये जो सिलेबस अभी आप देख रहे हो इसमें से काफ़ी सिलेबस का जो पार्ट है ऑलरेडी बच्चों ने पढ़ा हुआ है डिफरेंट एग्जाम्स के लिए। तो मैं ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लूँगा आपका, मैं इसमें सिर्फ आपको जो मेन चीज़ें हैं जो आपको एग्ज़ाम रिलेवेंट है वही पढ़ाएंगे। उसके अलावा हमें ये नहीं करना कि हमें आईएएस के लिए या केएस के लिए इसमें से नोट्स प्रिपेयर करने हैं, हमें सिर्फ रेलेवेंट ये देखना है कि हमारा जो सिलेबस है वो रिक्वायर्ड क्या मांगता है क्या हमसे। तो उसमें सीधी सीधी बात है कि हम लोगों को प्रॉपर तरीके से देखना है कि हमारे पास जो सिलेबस अभी सामने आया है उसमें उन्होंने हमसे डायरेक्ट जो सिलेबस में लिखा गया जैसे पॉलिटिकल और फिजिकल डिविजन्स थे, तो हमने उसका देखना है कि उसमें से कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन सा स्कोप है, तो हम उन्हीं चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करेंगे। तो let's start. सबसे पहले अगर हम जब भी कोई स्टार्ट करते हैं किसी भी सब्जेक्ट की तो हमें सबसे पहले उसका बेसिक देखना चाहिए। जैसे आपको पता है कि जियोग्राफी जो उसकी डिफरेंट ब्रांचेस हैं, उसकी जैसे फिजिकल जो एक उसकी ब्रांच है, फिजिकल में डिफरेंट ब्रांचेस आती हैं, या क्लाइमेटोलॉजी है, क्लाइमेटोलॉजी के बाद आपकी उसमें ओशनोग्राफी है, ओशनोग्राफी के साथ आपका ह्यूमन जियोग्राफी आता है अलग से, जिसमें कि आपका इंडियन जियोग्राफी आता है, उसके साथ वर्ल्ड जियोग्राफी, तो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस हैं। तो हम यहाँ पे जो अभी पढ़ने जा रहे हो क्या, इसमें हम क्या पढ़ेंगे, इसमें हम इंडियन जियोग्राफी का रेफरेंस पढ़ेंगे, क्योंकि फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया और पॉलिटिकल जियोग्राफी जो पॉलिटिकल जियोग्राफी का पार्ट है एज वेल एज कोऑर्डिनेट करता है वो किसके साथ आपका आपके जियोग्राफी ऑफ इंडिया के साथ। तो सबसे बड़ी बात होती है कि जब भी एक लोकेशन ऑफ कंट्री, जैसा आप देख पा रहे हो कि location of a country is the key to identify. हर किसी कंट्री की अपनी लोकेशन है, अपना लैटिट्यूड, अपना लॉन्गिट्यूड है, जिसके थ्रू हम कंट्री को लोकेट कर सकते हैं कि कौन सी कंट्री किस लैटिट्यूड किस लॉन्गिट्यूड पे है, कौन से हेमिस्फीयर में है, ठीक है। तो सबसे मेन की क्या रहती है उसकी location. It determines the important aspects like climate, vegetation, agriculture, resources. No, आप सबको पता है कि जो क्लाइमेट होता है, वेजिटेशन होती है, एग्रीकल्चर होता है, ये रिसोर्सेज होते हैं। हर कंट्री में क्या डिफरेंट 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 है। सेम क्लाइमेट हर कंट्री में नहीं मिल सकता है। इन स्पाइट ऑफ कुछ कंट्रीज नेबरिंग कंट्री को मिला के डिफरेंट कंट्रीज का डिफरेंट क्लाइमेट होगा, डिफरेंट वेजिटेशन होगी और डिफरेंट एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ होंगी। लाइक एज अगर हम देखते हैं कि this has a deep impact on the way of people that area life. इसी इस यही कारण है जिसके कारण वहाँ के जो लोगों का रहन सहन है वो डिफरेंट स्टेट में हम देख पाते हैं। जैसे हम देखते हैं कि जो साउदर्न पार्ट है या साउदर्न हेमिस्फीयर है, तो ड्यूरिंग विंटर्स, जब विंटर्स होते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, साउदर्न हेमिस्फीयर में क्या रहता है, वहाँ पे समर सीजन रहता है। तो वो भी एक रीज़न है कि क्या रीज़न है, क्लाइमेटिक रीज़न है एक वो। तो वही यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ इंट्रोडक्टरी पार्ट में कि किस तरह से ये डीप इम्पैक्ट करता है लोगों के रहन सहन पे। What they eat and how powerful is their voice on the world stage, और कितने क्या वो खाते और कितनी ज़्यादा उनके जो वॉइस है, कितनी बुलंद उनकी आवाज़ है, जो कि क्या वर्ल्ड लेवल स्टेज पे आ, सुनने को आती है, ठीक है। अब देखो हमारे पास दो चीज़ें मेन है, एक हमारे पास लैटिट्यूड, दूसरा लॉन्गिट्यूड है। मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा क्योंकि मैं मोस्टली ये देखता हूँ कि जे एंड के में हमारे ये ट्रेंड चलता है कि हमारा सिलेबस होता है वो होता है हमारा किसके लिए, क्लास फोर्थ के लिए होता है, और उसमें पढ़ाया जाता है हमें I S level का। फाइनली क्या होता है हम लोगों के पास, जब हम उस सिलेबस को कंप्लीट करते हैं काफ़ी मेहनत करने के बाद हमारे पास क्या होता है, काफ़ी जगहों पर डाउट्स रहते हैं क्योंकि हम लोगों को वो टाइम प्रॉपर कोप अप नहीं हो पाता जितने टाइम हम वो सिलेबस कंप्लीट करते हैं। आफ्टर that हमारी रिवीजन नहीं हो पाती है। तो वही एक रीज़न है जिस रीज़न के कारण हमें क्या प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन हमारी कंप्लीट नहीं हो पाती है। इसलिए टू द पॉइंट हम पढ़ेंगे और जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट उन्हीं को पढ़ेंगे, बाकी जो हमें लगता है कि एग्जाम रेलिवेंट है उन चीज़ों को हम नहीं पढ़ेंगे। तो लैटिट्यूड you know that आप मोस्टली लोगों ने पढ़ा भी होगा, लेकिन अभी हम इसमें देखते हैं कि लैटिट्यूड क्या एक एंगुलर डिस्टेंस है नॉर्थ और south from the equator of a point on the earth surface. No इसके बारे में भी आपको बताऊंगा मैं। ये इमेजिनरी लाइंस मान के चलो जो कि क्या है, हॉरिजेंटल है किसके ऊपर, सरफेस ऑफ द अर्थ के ऊपर। ओके, एक हॉरिजेंटल लाइंस है जो किसके ऊपर, सरफेस ऑफ द अर्थ के ऊपर है, जिनको हम क्या कहते हैं, लैटिट्यूड्स कहते हैं, जो डिटरमाइन करते हैं आपकी लोकेशन को भी। क्योंकि हम अब पढ़ रहे हैं किसका, हम पढ़ रहे हैं पॉलिटिकल डिवीजन ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ रहे हैं। तो पॉलिटिकल डिवीजन पढ़ने के साथ साथ हमें लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स का थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। लॉन्गिट्यूड्स क्या होते हैं, वो वर्टिकल आपके क्या, वो अर्थ सरफेस की किस तरह होते हैं, आपके वर्टिकल इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ठीक है। आपने ग्लोब वगैरह देखा होगा मोस्टली, तो उस पर लाइन ड्रा होती है जिनको क्या किसके थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है, डिग्रीज के थ्रू रिप्रेजेंट किया, डिफरेंट डिग्रीज के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है। तो वो क्या है आपकी लैटिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड है। Longitude is an angular distance on the earth surface measured east और west from the prime meridian at Greenwich. तो ग्रीनविच क्या है, कौन सी जगह जहाँ से आपका टाइम जोन लिया जाता है, पूरे वर्ल्ड का टाइम जोन लिया जाता है। जैसे कि इंडिया का जो टाइम जोन वो कहाँ से लिया जाता है, तो इंडिया का टाइम जोन जो है वो यूपी के एक डिस्ट्रिक्ट में से लिया जाता है, जिसकी जो आपकी लोकेशन है वो कितनी है, क्योंकि हर किसी हर किसी इसकी टाइम जोन की अपनी लोकेशन, और सबसे बड़ी बात है कि लोकेशन मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब भी आप ज्योग्राफी की कोई भी चीज़ लोकेशन पढ़ोगे, कोई भी रेलेवेंट पढ़ोगे, तो आप आपके दिमाग में एक चीज़ हमेशा रहनी चाहिए कि हमें लोकेशन का एग्जैक्ट पता होना चाहिए। जैसे जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, क्योंकि आपको पता है इंडियन इंडिया का अपना स्टैंडर्ड टाइम है, तो जो आईएसटी है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, ठीक है, जो IST Indian standard time है वो आपका कहाँ से लिया जाता है, 82 degree and 30 minutes east. और ये किस किस जगह पे आता है, उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट के में आता है, ठीक है। ये भी एक थोड़ा आपके लिए जनरल नॉलेज का क्वेश्चन हो जाएगा कि कहाँ से, और ये थ्रू क्या करता है फिर डिफरेंट स्टेट्स के थ्रू गुजरता है, लेकिन ये इसका मेन कहाँ पे फोकस कहाँ पे 82 डिग्री 30 मिनट्स कहाँ पे आपका यूपी उत्तर प्रदेश में। तो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड आपको थोड़ा सा दिमाग में होना चाहिए कि लैटिट्यूड क्या है और लॉन्गिट्यूड क्या है। आफ्टर दैट जब हम देखते हैं लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड को थोड़ा हायर बेसिस, तो वहाँ पे हम क्या देख पाते हैं, वहाँ पे हम देख पाते हैं कि लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड में क्या डिफरेंशिएशन आप यहाँ पे देख पा रहे हो सामने सामने। मैंने आपको पहले भी डिफाइन किया कि लैटिट्यूड देखिए आपकी क्या है, आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन्स है, और लॉन्गिट्यूड क्या आपका वर्टिकल लाइन्स है। अब इसमें कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक एज इक्वेटर जीरो डिग्री है तो ये क्या करता है, अर्थ को टू टू इक्वल पार्ट्स में बांट रहा है। आफ्टर दैट हमें पता है कि twenty three and half degree north क्या है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। हमेशा याद रखना ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो होता है वो क्या होता है, साउदर्न हेमिस्फीयर में होता है, और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ होता है आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है। काफ़ी बार अगर क्वेश्चन आता है तो हम थोड़े से क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपके दिमाग में इमेज होनी चाहिए हमेशा कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहाँ है, साउदर्न हेमिस्फीयर में। अब जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसको भी क्या डिफरेंट जोन में बांटा गया है, कितने जोन में, थ्री जोन में बांटा गया है, जिसमें कि जीरो डिग्री है, फिर twenty three and twenty three and half degree north है, और उसके बाद sixty six degree and half north है। तो ये क्या है, एक ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, दूसरा ट्रॉपिक ऑफ आर्टिक है, और लास्ट में जाके हमारे पास क्या आता है नाइन्टी डिग्री, जिसको क्या कहते हैं नॉर्थ नॉर्थ पोल जिसको हम कहते हैं। ओके, तो ये आपका कौन सा एरिया है, ये आपका है, ये है आपका क्या है, ये आपका लैटिट्यूड है। ओके, अगर हम बात करते हैं लॉन्गिट्यूड्स की, तो लॉन्गिट्यूड्स में आप देख पा रहे हो यहाँ पे क्लियरली डिफाइन किया गया है आपके पास क्या प्राइम मेरिडियन, ये किस पे जा रहा है, ये जीरो डिग्री से आ रहा है, लेकिन कौन सी वाली जीरो डिग्री से आ रहा है आपके, ये जीरो डिग्री कहाँ से आ रहा है आपका, ये आपका आ रहा है नॉर्थ से आ रहा है, और कहाँ की तरफ जा रहा है, साउथ की तरफ जा रहा है। ओके, यहाँ पे एक और चीज़ आपको समझाने की कोशिश करूँगा मैं, हमेशा याद रखना कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और जो साउदर्न हेमिस्फीयर है, टू हेमिस्फीयर है टोटल अर्थ के, ठीक है, नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर, जो कि कहाँ से शुरू होते हैं, जीरो डिग्री आपका यहाँ से साउथ स्टार्ट हो जाएगा और जीरो डिग्री आपका यहाँ से नॉर्थ स्टार्ट हो जाएगा। ओके, अब इसमें भी डिफरेंट जोन है, जैसे लाइक एज यहाँ पे आपका नॉर्थ है, यहाँ पे आपका साउथ है, यहाँ पे आपका वेस्ट है और यहाँ पे आपका ईस्ट है। ओके, और इन जोन्स के थ्रू हम पता कर सकते हैं कि कौन सा रीजन जो है किस किस एरिया में किस डिग्री पे पड़ता है। लाइक एज इंडिया का जो पार्ट है वो आपका मोस्ट प्रॉब्ली इस एरिया में आपको मिलेगा, क्योंकि twenty three and half degree आपको पता है ये क्या करता है, इंडिया को टू इक्वल पार्ट्स में क्या करता है, डिवाइड करता है। तो हमें ये भी थोड़ा सा नॉलेज हो गया यहाँ से कि twenty three and half degree north है और किस साइड पड़ता है इंडिया आपका, ईस्टर्न साइड पड़ता है, ठीक है। किस में पड़ता है ईस्टर्न साइड आपका, ईस्टर्न साइड किस में पड़ता है आपका इंडिया, आपका इंडिया जो ईस्टर्न साइड पड़ता है वो किस में पड़ता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। हमेशा याद रखना कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इंडिया कहाँ पे पड़ता है आपका, ईस्टर्न साइड में, ओके। और कितनी डिग्री में पड़ता है ऑलरेडी आपको पता है, ठीक है, थर्टी सेवन डिग्री, ठीक है। क्या है लेकिन वो आपका, वो आपका लॉन्गिट्यूड है, ठीक है। कौन सा वाला पोर्शन जहाँ से शुरू होता है इंडिया का पार्ट और कहाँ जाके खत्म होता है, एट डिग्री पे जाके खत्म होता है, किस, कहाँ पे, कन्याकुमारी में, ठीक है, केरला में। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो हमें बिल्कुल एकदम से क्या होनी चाहिए, स्कीप नहीं होनी चाहिए हमारे दिमाग में, एकदम से मतलब हाईलाइट होनी चाहिए। जैसे हमारे सामने अगर एग्जाम आता है या कोई क्वेश्चन आता है, हमें ये कंफ्यूज नहीं होना कि हमें पता नहीं कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन का है। हमें एकदम से हाईलाइट होना चाहिए कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कहाँ है, साउदर्न हेमिस्फीयर में। अब ट्रॉपिक ऑफ एंटार्क्टिका आता है तो हमारा एग्जैक्ट इमेज होना चाहिए कि वो कहाँ पे आपका, कहाँ पे फॉल करता है आपका, वो आपका साउदर्न हेमिस्फीयर में, और आपका आर्टिक कहाँ पे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। एग्जैक्टली वैसा ही किया है आपके साथ यहाँ पे आपके जो लॉन्गिट्यूड्स हैं, और लॉन्गिट्यूड्स का कितने से कितने तक होते हैं आपके, zero degree to one eighty degree. और ये कहाँ से कहाँ को चलते हैं, ईस्ट टू वेस्ट। ये ईस्ट से कहाँ के कहाँ को जा रही है, वेस्ट की तरफ जा रहे हैं, ओके। तो ये थोड़ा नॉर्मल है, आपको बिल्कुल ईजी तरीके से देखना, बिल्कुल उतना प्रेशर दिमाग में नहीं डालना कि मुझे बहुत ज़्यादा कुछ करना, नो, थोड़ा सा आपको चेकआउट करना कि हाँ मुझे ये चीज़ें थोड़ी समझ होनी चाहिए, इन, इनके बारे में थोड़ा बेसिक नॉलेज मुझे होना चाहिए कि हाँ कभी एग्जाम रेलेवेंट में पूछा जा सकता है। आफ्टर दैट मैंने यहाँ पे थोड़ा लिख के भी डाला हुआ है, ठीक है, कि एक्सटेंशन कितनी है, मेन लैंड की extension eight degree four time north है, ओके, लेकिन किस में है, साउदर्न हेमिस्फीयर में है, ठीक है। साउथ से जब इंडिया, इंडिया का पार्ट स्टार्ट होता है, ठीक है, तो एट डिग्री फोर टाइम से शुरू होता है और वहाँ कहाँ पे जाके एंड हो रहा है, thirty seven degree six time northern latitudes. और उसके बाद अगर हम बात करते हैं लॉन्गिट्यूड्स की, तो लॉन्गिट्यूड्स क्या है, sixty eight degree seven time east से शुरू होता है और कहाँ पे ख़त्म होता है जाके ninety seven degree twenty five times east में जाके क्या होता है, एंड होता है लॉन्गिट्यूड्स में, ओके, जो मैंने आपको थोड़ा पीछे अभी डिफाइन किया। उसके बाद लैटिट्यूडनल लॉन्गिट्यूडनल हम देखेंगे एक्सटेंशन, तो three thousand two hundred fourteen kilometre इसकी ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन है। सॉरी कौन सी है, नॉर्थ साउथ एक्सटेंशन है। कहाँ से कहाँ तक आपकी, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक इसकी कितनी एक्सटेंशन है आपकी, three thousand two hundred fourteen kilometre. और अगर बात की जाए ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन को कितनी है आपकी, गुजरात से लेके अरुणाचल प्रदेश तक, ठीक है, गुजरात से लेके अरुणाचल प्रदेश तक आपकी कितनी एक्सटेंशन है, two thousand nine hundred thirty three kilometre से। उसके साथ साथ जो इंडिया है, क्योंकि हमारा किस में आ रहा है, ये आ रहा हमारा पॉलिटिकल में, two point four percent of the total world land area land is the, और क्या करता है, two point four percent world का जो लैंड है उसको कवर करता है। साथ साथ में एक और चीज़ यहाँ पे कि सेवन्थ लार्जेस्ट कंट्री है किसकी, वर्ल्ड की। और इसके साथ साथ अगर हम देखेंगे, जैसे आपको पता है कि इंडिया का जो साउदर्न पोर्शन है मोस्टली किससे घिरा हुआ है, साउदर्न पोर्शन आपका ओशन से, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इट हैज़ लैंड बाउंड्रीज कितनी है, 15,200 किलोमीटर पूरी लैंड बाउंड्री जो बाउंड है पूरी, और साथ साथ में जो कोस्टल लाइन है, हम किसको छोड़ रहे हैं, एक्सपेक्ट किसको छोड़ रहे हैं, हम अंडमान और निकोबार को छोड़ के और लक्ष्य लक्षद्वीप को छोड़ के हम देख रहे हैं यहाँ पे कि हमारे पास जो बाउंड्री वो कितनी है हमारे पास total 6100 kilometre long coast line. उसके बाद इंडिया का जो लैंड मास कवर वो कितना है, 3.28 million square kilometre of the area. और साथ साथ में अगर हम देखा हम देखेंगे तो जो इंडिया क्या है, एक तो हमें सबसे पहले ये चीज़ याद रखनी है कि इंडिया जो कंट्री है उसकी लोकेशन क्या है एग्जाम के रेलेवेंट में, ठीक है ना, किस लैटिट्यूड किस लॉन्गिट्यूड पे आ रही है, ठीक है, किस लैटिट्यूड किस लॉन्गिट्यूड पे इंडिया की लोकेशन है। उसके साथ साथ दूसरी चीज़ हमने यहाँ पे एक और नोट करनी है कि इंडिया का जो एक्सटेंशन है, ठीक है, ईस्ट वेस्ट कितना है और नॉर्थ साउथ कितना है। साथ साथ में अगर हम देख देख पाएंगे तो इसका जो एरिया लैंड है वो कितना है और साथ साथ में इसका कोस्टल कितना है। अगर सिक्सटी वन हंड्रेड किलोमीटर्स का टोटल क्या है जो कि अंडमान और निकोबार को छोड़ के है, वो कितना है आपका sixty sixty one hundred kilometre है टोटल एरिया। ओके, तो यहाँ पे मैं थोड़ा मैप के थ्रू भी मैंने आपको बताने की कोशिश की कि किस तरह से इसका नॉर्थ वेस्ट एक्सटेंशन है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे कि नॉर्थ से लेके साउथ तक इसका कितना मैंने आपको ऑलरेडी बताया, ठीक है, कितना एक्सटेंशन है, और वेस्ट टू ईस्ट कितना है, गुजरात से शुरू होता है और कहाँ पे अरुणाचल प्रदेश तक, ठीक है, और यहाँ पे कहाँ से शुरू होता है, कश्मीर से लेके कहाँ तक, केरला तक। तो इसका जो नॉर्थ वेस्ट एक्सटेंशन है उसमें इसकी जो लेंथ ब्रेड्थ दी गई है, और साथ साथ में आप मैप में देख पा रहे हो कि मैप में एक आ, सामने एक चीज़ आई, तो आप देख पा रहे हो मैप पे आपके ये वेस्टर्न साइड है, ये आपकी ईस्टर्न साइड है, ये आपकी बे ऑफ बंगाल है और ये क्या आपकी अरेबियन सी है। तो ये भी कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी ईस्टर्न साइड में कौन सी सी और वेस्टर्न साइड में कौन सी सी है। हालांकि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे थोड़ा डिटरमाइन करके डाला हुआ है। ये ये आपका कौन सा आइलैंड है, ये आपका अंडमान एंड निकोबार है, और इस साइड क्या आपका ये लक्षद्वीप है। तो ये क्या है आपका वेस्टर्न साइड और ये किस साइड आ रहा है आपका ईस्टर्न साइड आ रहा है। और साथ में लोकेशन को भी डिटरमाइन किया है कि कहाँ से स्टार्ट हो रही है आपकी लोकेशन। देख पा रहे हैं आप thirty seven degree six time कहाँ से स्टार्ट हो रही है, यहाँ से शुरू हो रही है आपकी। और साथ साथ में इसका जो ये क्या है, ये ये ईस्टर्न लोकेशन इसकी क्या है, ये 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 ईस्टर्न है और ये क्या इसकी वेस्टर्न है, ठीक है, शुरू जहाँ से हो रहा है जहाँ पे जाके ख़त्म हो रहा है। आफ्टर दैट फिर से मैंने थोड़ा कोशिश की है आपको कि जो पॉलिटिकल डिवीजन, देखो सबसे पहले एक चीज़ याद रखना, बहुत अच्छे से याद रखना, पॉलिटिकल डिवीजन्स में आप अगर करना चाहो तो आप काफ़ी ज़्यादा लेंथी प्रोसेस कर सकते हो, क्योंकि जो पॉलिटिकल डिवीजन्स हैं उसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं आपको पता है। सबसे पहले आपकी क्या आती है, कंट्री में हम क्या करते हैं, सबसे पहले कंट्री सबसे पहले फॉरमोस्ट आएगी। आफ्टर दैट कंट्री के बाद क्या आएगा, स्टेट्स आएंगी, स्टेट्स के बाद क्या आएंगे आपके डिस्ट्रिक्ट्स आएंगे, डिस्ट्रिक्ट्स के बाद आपकी क्या आएंगी, तहसील्स आएंगी, तहसील्स के बाद क्या आएंगे आपकी विलेजेस आ सकती हैं जो लास्ट पैरामीटर है। तो या आपने ये सारी जो सारी एक्चुअली में सारे पैरामीटर्स हैं इसके हर एक फीचर को डिटरमाइन करके देखना। लाइक एज हमें पता है कि इंडिया की टोटल पॉपुलेशन कितनी है, ओके, एज पर अगर 2011 का हम सेंसस देखते हैं तो 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है, जैसे वन वन थर्टी करोड़ हमने उस टाइम में बोले थे कि वन थर्टी करोड़ अप्रॉक्सीमेटली हमारी पॉपुलेशन है। तो उसी हिसाब से जब हम पॉलिटिकल डिविजन्स के बारे में पढ़े, क्यों पॉलिटिकल डिविजन्स बनाई जाती हैं, आपको पता है कि पॉलिटिकल डिविजन्स को लाने का मेन मोटिव क्या है गवर्नमेंट का, मेन मोटिव गवर्नमेंट का ये है कि आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो क्या क्या हो सके, एक प्रॉपर तरीके से काम कर सके। लाइक एज पूरी कंट्री को चलाने के लिए क्या है, सबसे ऊपर एक क्या होता है आ, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन होती है जो क्या करती है डिफरेंट पार्ट्स में बनती है। लाइक एज वैसे ही आपकी किस पे होती है, स्टेट लेवल पे होती है एडमिनिस्ट्रेशन जो पूरे डिफरेंट पार्ट्स में, लाइक एज फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल, फिर तहसील लेवल पर, फिर विलेज लेवल पे। तो ये किस लिए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बने हुए हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज़ को ठीक करने के लिए। You know that अगर ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स नहीं होंगे तो क्या होगा, कंट्री में प्रॉपर तरीके से ग्रोथ नहीं हो पाएगी, प्रॉपर फंक्शन नहीं हो पाएगी। और एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स क्या करते हैं, डिफरेंट वर्क्स को चलाते हैं इन प्रॉपर वे में। लाइक एज हमें पता है कि इंडिया में टोटल कितनी अभी स्टेट्स हैं एट प्रेजेंट में, क्योंकि आपको पता है टू थाउजेंड नाइनटीन में क्या हुआ है, जे एंड के जो उसको टू पार्ट्स में बांटा गया और two UTs new newly created की गई हैं। तो एट प्रेजेंट हमारे पास ट्वेंटी एट स्टेट और एट यूनियन टेरिटरीज है, जिसमें कि जे एंड के और लद्दाख जो है एडेड है टू थाउजेंड नाइनटीन के बाद। तो ये भी एक क्वेश्चन यहाँ पे होता है कि कौन सी न्यूली क्रिएटेड यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है, क्यों बनी, किस लिए बनी, किस अमेंडमेंट के तहत बनी, तो वो भी थोड़ा सा आपको देखना है। साथ में आपका अगर आप देखते हो कि लिटरेसी रेट कितना है, ठीक है, इंडिया का एज पर 2011 सेंसस, क्योंकि आपको पता है 2021 का जो सेंसस होना था आफ्टर डिकेड जो टेन ईयर्स का गैप होता है सेंसस में, तो वो नहीं हो पाया due to certain reason like as Covid duration रहा, उसके साथ और भी ड्यूरेशन और भी थोड़ी प्रॉब्लम रही, तो उसके कारण ये टाइमली कंप्लीट नहीं हो पाया। लेकिन अब जब ये कंप्लीट होगा ये ड्यूरेशन, तो हम हमारे पास क्या होगा, एक न्यू सेंसस होगा जिसमें हम क्या देख सकते हैं कितना चेंज आया लास्ट टेन ईयर, ट्वेंटी या थर्टीन या ट्वेल्व या फोर्टीन ईयर में कितना चेंज आया है थ्रू आउट द कंट्री में। तो ये तभी पॉसिबल है जब हम क्या करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को बनाते हैं और उनका पर्पज़ होता है क्या कि थ्रू आउट कंट्री को एक प्रॉपर वे में चलाना। और ये तभी डिफाइन कर सकते हैं जब हम क्या करेंगे, एक प्रॉपर वे में, एक प्रॉपर वे में पूरी कंट्री का सिनेरियो देखेंगे। और सिनेरियो कब बनेगा, जब हमारे पास प्रॉपर डिटेल होगी। डिटेल कैसे हमारे पास आएगी, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स को बना के पॉलिटिकल डिविजन्स करके, लाइक एज लैंग्वेज के बेसिस पे ज़्यादा पॉलिटिकल डिवीजन बनती है। जैसे you know that कि डिफरेंट स्टेट्स हैं, हर स्टेट का अपना जैसा कल्चर है, हर स्टेट में अपनी जैसी लैंग्वेज, हर स्टेट में अपना जैसा एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। बट एट दी एंड वो सारे यूनिट्स किसको बिलोंग करते हैं, एक कंट्री को बिलोंग करते हैं, और वो कंट्री का सबको जॉइंटली लेके चलती है। तो वही मेरा आपको मकसद समझाने का कि हमने बहुत डीप इसमें नहीं जाना है, हमने मेन चीज़ें, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम देखा था कुछ स्टूडेंट्स ने क्वेरी की थी कि सर हमें पॉलिटिकल डिवीजन की समझ नहीं आ रही, पॉलिटिकल डिवीजन काफ़ी लेंथी है, तो आपको एग्जाम प्रोस्पेक्टस से पढ़ना है। You know that कि एस एस आर बी जब भी एग्जाम एग्जाम लेते हैं तो आपके पास जो क्वेश्चन आता है पेपर के थ्रू जो क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं काफ़ी ज़्यादा मतलब डायरेक्ट क्वेश्चंस होती हैं, फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं। वो कभी नहीं पूछेंगे आपको कि आपने कितना ज़्यादा इसको सिलेबस को एक्सप्लोर किया, इतना एक्सप्लोर करके पढ़ा, I S level का पढ़ा, या आपने इसको बहुत ज़्यादा एक बुक लिखने की कोशिश की है उस पार्टिकुलर टॉपिक पर। तो आपको सिंपल सी बात है, आपने जब सिलेबस देखा कि हाँ जी मुझे पॉलिटिकल डिवीजन पूछी गई हैं, तो आपको लिमिटेड रहना कि पॉलिटिकल डिवीजन में मुझे ये चीज़ें उठानी है, जैसे स्टेट्स को स्टेट्स का फैक्ट होता है, कौन सी स्टेट, कितनी स्टेटें हैं, कितनी यूनियन टेरिटरीज हैं, ओके रिसेंटली क्या हैपनिंग हुई किसी यूनियन टेरिटरी में, कोई ऐसी चीज़ हो रही तो आपको थोड़ा सा मतलब करंट अफेयर के साथ जुड़े रहना है। बाकी यू नो दैट आपको सब कुछ पता है ऑलरेडी कि ट्वेंटी एट स्टेट्स हैं, एट यूनियन टेरिटरीज हैं, दिल्ली नेशनल कैपिटल है, और mainly on the base of language आपको पता है कि जो भी स्टेट्स बनती है किसके लैंग्वेज के बेसिस बनती है। इंडिया एक वास्ट ज्योग्राफिकल कंट्री मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, जिसमें कि माउंटेन बाउंडेड है, प्लेन्स हैं, डिफरेंट वाटर बॉडीज़ हैं, रिवर्स हैं, ठीक है। उसके साथ एक एक्सटेंशन है, कहाँ से कहाँ तक है, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक है, गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक है। इसमें डिजर्ट्स भी हैं, इसमें माउंटेन्स भी हैं, डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर है। हर एक चीज़ आपके किस में आ रही है, पॉलिटिकल डिवीजन में। क्योंकि आपको पता मैंने ऑलरेडी बोल दिया कि पॉलिटिकल डिवीजन जब भी आपको देखनी है तो किस सिनेरियो में देखनी, पूरी कंट्री के सिनेरियो में देखनी। ये नहीं करना आपने कि कोई बुक पकड़ के आपने उसके ऊपर से वो चीज़ें देखनी नहीं मुझे, लेकिन आपने फैक्चुअल रहना है। किसके साथ फैक्चुअल रहना है आपने, जो करंट डेटा है, लाइक एज जे एंड के के बारे में पढ़ोगे, क्योंकि आप जे एंड के में ही एग्जाम दे रहे हो तो मोस्टली जे एंड के बारे में पूछ सकते हैं, ओके। तो आपको थोड़ा इसके फैक्ट्स फैक्ट्स के साथ जुड़े रहना है। जे एंड के के फैक्ट्स जो हैं रिलेटेड टू यूटी, कैसे किस प्रोविजन के तहत बनी है, किस कैसे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट था ये, कैसे पॉलिटिकल डिवीजन की इन दो यूटीज़ की क्या जरूरत पड़ी, पॉपुलेशन क्या एट प्रेजेंट में है। लाइक एज इंडिया के थ्रू पूछा जा सकता है, हाईएस्ट पॉपुलेशन किसकी, लोएस्ट पॉपुलेशन किस आ, इसकी है, हाईएस्ट रेशियो लिटरेसी किसका है, लोएस्ट किसका है। तो जो ये रेफरेंसेस हैं इनको आप थोड़ा सा लेके कर सकते हो और ईजी तरीके से इस चीज़ को कर सकते हो। जब मैं प्रॉपर तरीके से पूरा टॉपिक पूरा टॉपिक लेके आऊँगा, क्योंकि अभी इंट्रोडक्टरी पार्ट बता रहा हूँ थोड़ा सा आपके जनरल नॉलेज के लिए, जब हम प्रॉपर टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें हम क्वेश्चन क्वेरीज भी आपकी लेंगे कि हाँ जी यहाँ पे कहीं पे ऐड ऑन या यहाँ पे डिलीट करना, तो हम उस टाइम उस चीज़ को कर सकते हैं आराम से। लाइक एज मैंने ये थोड़ा सा मैप इसलिए डाला हुआ है क्योंकि थोड़ा हमारे दिमाग में एक इमेजिनरी इमेज बन जाती है। जब भी हम एग्जाम में थोड़ा बैठते हैं तो हमें ये लग जाता है कि हमने ये चीज़ पढ़ी और हमें थोड़ा सा इसके बारे में क्या है, मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर है। लाइक एज मैंने इसलिए यहाँ पे इंडिया के मैप को बीच में रखा है क्योंकि कभी कभी हमें नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में भी थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। लाइक नेबरिंग कंट्रीज में क्या है, मोस्टली कैंडिडेट्स को तो पता होता है नेबरिंग कंट्रीज़ के, फिर भी लेकिन मैप अगर आपके दिमाग में थोड़ा सा है, आपके दिमाग में चीज़ थोड़ी सी बैठी हुई, तो आप आराम से उस टाइम इमेजिन करके ये चीज़ बता सकते हो। लाइक एज सबको पता है कि चाइना आपके नेबरिंग कंट्री में आता है। लाइक एज जो आपका नेपाल है वो भी नेबरिंग में बिल्कुल, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, उसके बाद म्यांमार है, ओके, श्रीलंका तो सबको पता किस साइड है। उसके साथ साथ थाईलैंड है, बैंकॉक है, ठीक है, मलेशिया है, उसके बाद फिलीपींस है, ओके, या आपका यहाँ पे जापान है इस साइड, या आपका लाइक एज ईरान है, इराक है, सीरिया है, सऊदी अरेबिया है, और साथ साथ में कुछ मेजर वाटर बॉडीज़ है लाइक एज या आपकी सी जो हमने पढ़नी आगे वाटर बॉडीज़ में, जैसे कैस्पियन सी है, ठीक है, अरल सी है, ब्लैक सी है। तो ये थोड़ा इमेज रहता है दिमाग में इंसान के कि नहीं मुझे मैंने कहीं भी पढ़ा हुआ था और मुझे थोड़ा सा ये कंसेप्ट क्लियर है कि कौन सा एरिया है, वेस्टर्न साइड है, ईस्टर्न साइड है, वाटर बॉडी है क्या है, वो सी है, लेक है क्या, तो वो थोड़ा सा इमेजिनरी वे में, क्योंकि मैंने रूट से पकड़ा कि कौन से रूट्स आपके, क्योंकि हमने ट्रांसपोर्ट भी इसमें पढ़ना है, ठीक है। हमारे सिलेबस में ट्रांसपोर्टेशन भी है, वो खाली इंडिया के, लेकिन हमें इन रेफरेंस टू वर्ल्ड में भी देखना है कि ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन कैसे चलता है थ्रू आउट वर्ल्ड में। तो ये मैप मैंने आपके थोड़ा सा नॉलेज के लिए डाला था कि चलो देख लो आपकी जो कंट्रीज़ हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ हैं, वो इंडिया के साथ किस किस डायरेक्शन में, क्योंकि मैंने पूरे वर्ल्ड का नहीं डाला, ये मैंने खाली एशिया का थोड़ा सा पार्ट डाला हुआ है। लेकिन अपकमिंग क्लास में मैं क्या करूँगा, वर्ल्ड के मैप से स्टार्ट करूँगा, जो चीज़ें क्लियर करना, क्योंकि मैप के थ्रू काफ़ी चीज़ें बहुत अच्छी क्लियर होती हैं जो हम थियोरेटिकल पोर्शन से कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। ओके, आफ्टर that फिर से मैंने फिजिकल डिवीजन्स के लिए जो मैंने आपको पीछे बताया कि फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया जो है डिफरेंट पार्ट्स में बटी हुई, मैंने आपको कहा ना पहले कि लैंग्वेजेस के बेसिस पे है, पॉपुलेशन भी कभी कभी फैक्टर डिटरमाइन करती है, ओके, या टोपोग्राफी भी है, तो डिफरेंट चीज़ें जो फैक्टर डिटरमाइन करती हैं इसका आपका पॉलिटिकल डिवीजन का। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा मैप के थ्रू भी आपको बताने की कोशिश करूँगा मैं। लाइक एज पहले तो आपको सबसे पहले दिमाग में चीज़ होनी चाहिए कि कौन सी स्टेट कहाँ पे सिचुएटेड है। अगर आप एक दो तीन चार बार मैप का प्रैक्टिस कर लोगे, अच्छे से देख लोगे, क्योंकि आपको हर जगह पे आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जाते हो, के एस का एग्जाम देते हो, आई ए एस का एग्जाम देते हो, कोई भी एग्जाम देते हो, तो आपके पास एक इमेज हमेशा दिमाग में रहनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है जियोग्राफी जो है वो आपको मैप्स के थ्रू काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंड हो सकता है in reference to theoretical portion, क्योंकि काफ़ी चीज़ें मैप के थ्रू आपको निकल सकती हैं, जैसे आपके रिवर्स हैं, वेजिटेशन है, माउंटेन रेंजेस हैं, या डिफरेंट लोकेशन लोकेटेड कंट्रीज, आप कहाँ से मैप से उनको आइडेंटिफाई कर सकते हो आराम से कि हाँ ये यहाँ कंट्री यहाँ पे। अगर आपको एक बार मैप की समझ आ गई तो आपको पूरा पता लगेगा लोकेशन के हिसाब से आप मैप को क्या कर सकते हो, डिटरमाइन कर सकते हो। हाँ इस लोकेशन पे ये एरिया फॉल करता है, क्योंकि मैंने प्रॉपर देखा कि इतने लैटिट्यूड पे और इतने लॉन्गिट्यूड पे ये फॉल करा, तो it mean that ये इस एरिया में इस वेजिटेशन के साथ और ऐसा यहाँ पे टेम्परेचर हो सकता है। तो कौन डिटरमाइन करेगा, जब आप मैप को अच्छे तरीके से रिमाइंड करोगे। लाइक एज आपको पता है नॉर्थ, सबसे पहले आपके पास जो है नॉर्थ से शुरू होते हैं, ओके। तो नॉर्थ में सबको सब कंट्रीज सॉरी सब स्टेट्स का पता है कि जे एंड के है, लद्दाख आपकी यूटी है, जे एंड के है, हिमाचल प्रदेश है, पंजाब है, उसके उत्तराखंड है, हरियाणा है, दिल्ली है, उत्तर प्रदेश, ये आपका किस में आता है, ये थोड़ा आपका कहाँ चला गया, सेंट्रल इंडिया में चला गया, ठीक है। उसके बाद राजस्थान आपका वेस्टर्न साइड है, गुजरात आपका वेस्टर्न साइड है, मुंबई है आपका, ओके, गोवा है, कर्नाटका है, केरला है। तो ये क्या है, ये आपके ये वेस्टर्न साइड की है स्टेट्स, और ये आपकी ईस्टर्न साइड की जैसे पौंडीचेरी है, ठीक है, उड़ीसा है आपका, उसके बाद आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना, ये भी न्यूली क्रिएटेड स्टेट बनी है, ठीक है। उसके बाद छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, बिहार है, वेस्ट बंगाल है। मोस्टली जब भी बच्चों को दिक्कत आती है वो कहाँ पे आती है उनको, जो नॉर्थ ईस्ट की स्टेट्स हैं उनको थोड़ा सा रिमाइंड करने में उनको प्रॉब्लम आती है। तो काफ़ी दो तीन बार मैं आपकी प्रैक्टिस कीजिए, आपको एकदम से समझ आ जाएगा त्रिपुरा कहाँ है, मिजोरम कहाँ है, मणिपुर कहाँ है, नागालैंड कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश कहाँ है। क्योंकि जब ये पूरा आपके आप अगर आप मान के चलो इसको आप एक दिन करते हो अच्छे तरीके से बैठ के फिर प्रैक्टिस करते हो, ठीक है, तो आपको जब इसकी पूरी समझ आ जाएगी तो आपको कभी भी कहीं पर परेशानी नहीं आएगी। क्यों? देखो बीइंग ए ज्योग्राफी स्टूडेंट, मैं ज्योग्राफी का स्टूडेंट हूँ, टीचर भी, और मैं ज्योग्राफी काफ़ी टाइम से पढ़ भी रहा हूँ, पढ़ा भी रहा हूँ। तो आपको हमेशा क्या है, मैप से कितनी चीज़ें निकल सकती हैं। आपकी जो वेजिटेशन है, अगर आपको मैप प्रॉपर तरीके से आता होगा तो आपके पास आपको वेजिटेशन में कोई भी परेशानी नहीं आने की कौन सी वेजिटेशन कहाँ पे। लाइक एज रेनफॉल का आपको पूरा पता होगा कहाँ पे कितनी रेनफॉल हो रही है। उसके साथ साथ सॉइल जो है, सॉइल का आपको पूरा पता होगा कौन सी सॉइल कहाँ पे। उसके बाद माउंटेन कहाँ पे हैं, प्लेन्स कहाँ पे हैं, ठीक है। उसके साथ साथ रिवर्स, कौन सा रिवर किस एरिया में फ्लो करता है, किस एरिया से निकल के कहाँ को जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ उनकी ट्रिब्यूटरीज, उनकी डिस्ट्रीब्यूटरीज, उनका भी सबको सबका पता लग सकता है आराम से, क्योंकि आपको पता जब भी आप कोई भी चीज़ पढ़ते हो, कुछ भी करते हो, तो जब आप उसको प्रॉपर तरीके से एक प्रैक्टिकल वे में करते हो तो वो आपको ज़्यादा याद रहती है in reference to theoretical portion, जिसको आप काफ़ी बार रटते हो, बार बार पढ़ते हो। तो ये एक किस्म का क्या है, एक किस्म का प्रैक्टिस प्रोसेस है जिसको आप किस आप बहुत ईजी तरीके से कर सकते हो। तो जो पॉलिटिकल और पॉलिटिकल डिवीजन ऑफ इंडिया, उसमें सिंपली आपने क्या करना है, तो इंट्रोडक्टरी पार्ट है कि आपने पहले इंडिया का लोकेशन, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड क्या है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आफ्टर that आपको ये भी पता होना चाहिए साथ साथ में कि इंडिया जो कंट्री है उसमें कितनी स्टेट्स हैं, कितनी यूटीज़ हैं, उनका किसी का किस कंट्री किस मतलब स्टेट का क्या रेफरेंस है, क्या महत्व है उसका, क्या इंपॉर्टेंस है। लाइक आज कोई टूरिज्म के लिए अच्छी है, कोई उसके साथ साथ कोई मिनरल्स के लिए अच्छी है, कोई उसके साथ पोटेंशियल रखती है वाटर इसमें वाटर बॉडीज़ में, लाइक तो इसी तरीके से हमने देखना है कि कौन सी इंपॉर्टेंस है, कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें बिल्कुल उस पर फोकस करना है, बाकी चीज़ों को हमने छोड़ देना है। उसके साथ साथ दूसरा जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है वो मैंने आपके लिए लाया हुआ है कि हम इसमें फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया है, ठीक है, फिजिकल फीचर्स, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जिसने कर लिए प्रॉपर तरीके से, मान के चलो इंडियन ज्योग्राफी में उसने काफ़ी चीज़ें क्लियर कर ली। लाइक एज मैंने आपको पीछे भी बताया कि हमारे पास फिजिकल डिवीजन जो है जो है वो भी डिटरमाइन करती हैं कभी कभी क्या बाउंड्रीज जो डिमार्केट होती है डिफरेंट स्टेट्स की या यूटीज़ की, तो ये ये भी कभी क्या करती हैं, ये भी एक रोल प्ले करती है। लाइक एज हमारे पास सबसे पहले क्या है, यहाँ पे नॉर्दर्न माउंटेन्स हैं, तो सबको पता जैसे नॉर्दर्न माउंटेन्स की बात आती है तो हम डिफरेंट रेंजेस पे पहुंच जाते हैं, क्योंकि जे एंड के में आपको पता मोस्टली जे एंड के के लोगों को पता कि हम हम किन रेंजेस में रहते हैं, शिवालिक्स हैं यहाँ पे, मिडिल हिमालयाज हैं, ग्रेटर हिमालयाज हैं, ट्रांस हिमालयाज हैं, ओके। तो मोस्टली कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ जी नॉर्थ से साउथ की तरफ आ, कौन से माउंटेन या कौन से रेंजेस मिलते हैं जे एंड के में, या साउथ टू नॉर्थ कौन से रेंजेस मिलते हैं, क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन है, कभी कभी पूछे जाते हैं, काफ़ी एग्जाम में देखा ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके साथ साथ अगर जैसे इसमें इसमें नेक्स्ट क्या क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं, या ये सबसे हाईएस्ट पीक पूछ सकते हैं, इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है, या ये रेंजेस किस एरिया में मिलते हैं, लाइक एज डिस्ट्रिक्ट वाइज पूछ सकते हैं कि किस कौन सा डिस्ट्रिक्ट किस रेंज पे है आपका। तो जब हमें पूरा नॉलेज होगा इस चीज़ का तो हम इस चीज़ को आराम से कर सकते हैं। हम इंडिया के रेफरेंस में एज वेल जे एंड के रेफरेंस में हमें ये चीज़ करनी, क्योंकि कल को ये जे एंड के का क्वेश्चन भी यहाँ से डाल सकते हैं, क्योंकि मोस्टली जो है बच्चे इंडिया की तैयारी करके जाते हैं और लास्ट में जो क्वेश्चन आता है वो फैक्चुअल आता है और आता कहाँ से, लाइक एज हमारी स्टेट से ही पूछ सकती है। तो जब हम पूरा इसको कंप्लीट करेंगे, जो इसके सिक्स पार्ट्स हैं, ओके, जो इसके सिक्स पार्ट मैंने अभी मैप पे पीछे आपसे बात की फिजिकल डिवीजन पे, तो सॉरी पॉलिटिकल डिवीजन पे, तो वही चीज़ हम यहाँ पे फिर से दोहराएंगे किसमें, फिजिकल डिवीजन में।
अब फिजिकल डिवीजन सबसे पहले नॉर्दर्न माउंटेन से, तो नॉर्दर्न माउंटेन जैसे ही बात आती है तो हम डायरेक्टली कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं, हम कश्मीर से लेकर कहाँ तक, अरुणाचल प्रदेश तक, लास्ट जो फाइनल वहाँ तक हम पहुँच जाते हैं कि भाई ये माउंटेन रेंजेस कितने लेंथी और कितने फैले हुए माउंटेन रेंजेस हैं, जो कि क्या, जिनको क्या कहा जाता है, हिमालयन माउंटेन रेंजेस कहा जाता है। उसके बाद हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स है, तो सबको पता है कि नॉर्दर्न प्लेन्स कहाँ से स्टार्ट होते हैं, पंजाब से लेकर स्टार्ट होते हैं, तो कहाँ जाके वेस्ट बंगाल तक आपके चले जाते हैं, क्योंकि इसमें रिवर जो है, इसमें रिवर फ्लो करता है, रिवर कौन सा फ्लो करता है, इसमें गंगा रिवर फ्लो करता है, और एक और रिवर इसमें आता है, ज्वाइंट होता है, कौन सा है, ब्रह्मपुत्रा रिवर, जो कहाँ से आता है आपका, जो आपका आसाम से, आसाम की साइड से आता है, लेकिन निकलता कहाँ से ये, ये भी चाइना से निकलता है, ठीक है, ओके, मानसरोवर से निकलता है ये। तो ये रिवर्स के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन हमें सबसे पहले जो पढ़ना हो किसके बारे में पढ़ना हमने, रेंजेस के बारे में, सॉरी फिजिकल फीचर्स के बारे में। तो फिजिकल फीचर्स हमारे पास जो है नॉर्दर्न माउंटेन्स हैं, ना उसके बाद नॉर्दर्न प्लेन्स हैं, इंडियन डिजर्ट्स हैं, द पेनिनसुलर प्लेटू है, द कोस्टल प्लेन्स और उसके बाद द आइलैंड्स हैं। तो इसमें हमने वही चीज़ें पढ़नी है जो हमारे एग्जाम के रेलेवेंस में होगी। हमें ये नहीं पढ़ना है कि हमने कहीं जियोग्राफी का पेपर देना, या हमने ये नहीं पढ़ना है कि हमने इसको बिल्कुल मेंस में कहीं लिखना जाके थ्योरेटिकल पोर्शन को हमने कंप्लीट करना है। हमने सिर्फ वही चीज़ें पढ़नी इसमें जो चीज़ें हमारे एग्जाम के साथ रेलेवेंट होंगी, जो हमारे एग्जाम में आ सकती हैं। यहाँ पे थ्रू मैप के मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा रेंजेस के बारे में, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये रहता है कि रेंजेस फिर जब वो वहाँ पे एग्जाम में बैठते हैं तो उनको एकदम से वो क्या हो जाता है, आ, बिल्कुल समझ नहीं आता कि हमने रेंज पढ़ा था लेकिन अब हमें ये रिवाइज नहीं हो पा रहा है। तो मैंने मैं दोबारा से आपको रिपीट कर रहा हूँ कि जो सबसे पहला रेंज है वो क्या है आपका, जो आपका ग्रेटर हिमालय का रेंज या जो आपके माउंटेन रेंजेस वो कहाँ से कहाँ तक है, आपके वेस्ट लेके ईस्ट इस पोर्शन में आते हैं पूरे माउंटेन्स आपका, ठीक है। उसके साथ साथ नेक्स्ट क्या है आपके, जो मैंने बताया आपको कौन से इंडो गैंगटिक प्लेन जिनको कहा जाता है, वो आपका ये वाला पोर्शन है, ठीक है, जो कहाँ तक वेस्ट बंगाल तक फैला हुआ है। और इसके बाद मैंने आपको बताया कि कौन सा पेनिनसुलर प्लेटू, तो पेनिनसुलर प्लेटू का पोर्शन आपका ये है। ये भी मैं आपको प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा क्योंकि हमारे हमारा जो सिलेबस है उसमें रीडिफाइन दो दो तीन दो या एक दो क्वेश्चन आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, तो उतना ज़्यादा मैं आपका टाइम नहीं लेना चाहता। अगर कभी सिलेबस काफ़ी बिग हुआ, रिलेवेंट हो खाली जियोग्राफी हो, तो मैं आपको फिर काफ़ी मतलब एलाबरेट करके पढ़ाऊँगा ये चीज़ें। उसके साथ साथ हमारे पास डिजर्ट्स की बात की तो डिजर्ट्स आपका ये वाला पोर्शन है, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास आइलैंड्स की बात आई तो आइलैंड्स आपके पास मैंने आपको ऑलरेडी कहा अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप आइलैंड्स, ठीक है। तो ये सारे जो फीचर्स हैं, ये फिजिकल फीचर्स हैं इंडिया के, इनकी कुछ इंपॉर्टेंस है। इनकी इंपॉर्टेंस क्या है, इनका अपना अपना अस्तित्व है, अपना अपना इंपॉर्टेंस है। जैसे माउंटेन जो है, नॉर्दर्न जो माउंटेन का अपना अपना इंपॉर्टेंस है, ओके। उसके बाद जो इंडो गैंगटिक प्लेन जिनको या प्लेन्स कहा जाता है, नॉर्दर्न प्लेन्स कहा जाता है, इनका अपना इंपॉर्टेंस है। डिजर्ट जो है ये क्यों डिजर्ट है, किस लिए, इसका भी अपना इंपॉर्टेंस है, किस स्टेट में आता है, क्यों है, क्या रीज़न है। उसके साथ पेनिनसुलर प्लेटू का, क्योंकि पेनिनसुलर प्लेटू जो है इसमें भी आपका जो रेंजेस है डिफरेंट डिफरेंट रेंज, जैसे छोटा नागपुर प्लेटू आता है, इसमें मालवा प्लेटू आता है, ठीक है, उसके बाद इसको पेनिनसुलर प्लेटू कहा जाता है। तो इसके साथ साथ सतपुरा रेंजेस भी इसके अंदर हैं। तो इसमें क्या है, इसमें भी कुछ या डेक्कन प्लेटू है, तो इसमें भी कुछ फीचर्स हैं, डिफरेंट थिंग्स है जो जानना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। तो इसकी जब हम प्रॉपर क्लास करेंगे, जब प्रॉपर तरीके से इसके एक प्रॉपर लेक्चर लेंगे हम इसमें, तो इसमें हम जो जो हमें इंपॉर्टेंट एग्जाम के रेलेवेंस में हम उन चीज़ों को पढ़ेंगे, क्योंकि ज़्यादा अगर हम इसको करेंगे इलाबोरेट तो काफ़ी लंबा खींच जाएगा, लेकिन इलाबोरेशन हमारी वही होनी चाहिए जो रेलेवेंट किसके हो, हमारे सिलेबस के साथ रेलेवेंट हो। आफ्टर that जब हम इसको कंप्लीट करते हैं उसके बाद हम एक और चीज़ यहाँ पे मैंने नेक्स्ट एक मैप फिर से डाला हुआ है, क्यों? क्योंकि मैंने आपको पीछे अभी डिफाइन किया ना कि कभी कभी हमें पूछा जाता है कि नॉर्थ से साउथ और साउथ से नॉर्थ की तरफ बताओ जी कौन कौन से रेंजेस हैं। तो मैंने यहाँ पे आपके लिए डाला हुआ है कि कैराकोरम सबसे पहले जो लद्दाख में आते हैं, ठीक है, लद्दाख रेंजेस है, फिर फिर जंस्कर रेंजेस है, फिर पीर पंचाल रेंजेस है। पीर पंचाल आपको पता है कौन से रेंजेस हैं, जो मोस्ट प्रॉब्ली रामबन डिस्ट्रिक्ट में जो लोग रहते हैं या जो इस साइड अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं या उसके साथ साथ आपके बटोत वगैरह एरिया में रहते हैं, जो भी उसके साथ रेंज से जुड़े हुए हैं, तो उनको पता है पीर पंचाल रेंजेस किनको कहा जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ फिर नेक्स्ट हमारे पास नीचे जो रेंजेस हैं वो क्या हैं, शिवालिक रेंजेस हैं, इनके साथ भी हम काफ़ी फैमिलियर हैं। तो ये जो रेंजेस का मैं आपके रेंजेस की आपके साथ बात कर रहा हूँ, तो हम एरिया वाइज क्या करेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमें जहाँ से पूछे जा सकते हैं उन रेंजेस के बारे में पढ़ेंगे या उन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसमें से जो चीज़ें हमें एग्जाम के रेलेवेंट में आ सकती है, ये नहीं करना है कि मैं आपको पढ़ा दूँ पूरा I S level का ये पढ़ा दूँ, इतने नोट्स बना दूँ, बाद में उसमें से एक क्वेश्चन है तो वो बेनिफिट हमारे लिए नहीं है। हमें सिर्फ वही चीज़ें करनी है जो हमारे एग्जाम के साथ जुड़ी हों। लाइक एज रेंजेस हैं यहाँ पे आपके सतपुरा है, विंध्या रेंजेस है, उसके बाद सह्याद्री रेंजेस हैं, या वेस्टर्न घाट ईस्टर्न घाट से वेस्टर्न घाट का क्या इंपॉर्टेंस है, ईस्टर्न घाट का क्या इंपॉर्टेंट है, या इसमें हमारे दिया नहीं गया है क्या मानसून क्या है या उसका क्या रेलेवेंस है। ये तो मैं थोड़ा आउट ऑफ कंटेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ें जो हैं कभी कभी क्या होता है कि हम सिलेबस को इतना ज़्यादा डीपली ले लेते हैं कि हम ये चीज़ें पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो हमारे पास जो फिजिकल है आजकल पॉलिटिकल डिवीजन, हमने उनके बारे में जानना सबसे पहले। आफ्टर that हमारे पास क्लाइमेट है, हमने उसके बारे में भी जानना है, और उसके बाद ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन की बात है शायद, उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास वाटर और रिवर्स की बात है। तो ये जो जो भी इस सामने आपके दिख रहा है, ये हम बिल्कुल आ, वही इनमें से चीज़ें निकालेंगे जो इंपॉर्टेंट होंगी हमारे लिए और जो एग्जाम के रेलेवेंट में होगी, ठीक है। उसके बाद मैंने ऑलरेडी आपको कहा कि जो हिमालय जो आपके माउंटेन्स उसके उसके तीन रेंजेस हैं, कौन कौन से हैं, द हिमालय जिसको हम ग्रेटर हिमालय भी कहते हैं, ठीक है, और इनके नाम डिफरेंट डिफरेंट। एक और बात आपके साथ कर लूँ मैं, जैसे कभी कभी इनको हिमाद्रीज पूछा जाता है, क्वेश्चंस आपने काफ़ी जगह देखा देखा होगा कि इनको कभी कभी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाँ जी हिमाद्री कौन से रेंजेस है, या शिवालिक्स का भी दूसरा नाम है, या ट्रांस हिमालय का भी दूसरा नाम है। तो ये चीज़ें हमें सर्च आउट करनी, पुराने एग्जाम्स को, पुराने पेपर्स को देखना कि वो किस तरह का क्वेश्चन हमें पूछते हैं। ये तभी मुमकिन हो पाएगा जब हमने हम गो थ्रू होंगे या एक्सपीरियंसड होंगे, तभी जाके हम ये चीज़ कंप्लीट कर सकते हैं।
इसके बाद मैं मैंने यहाँ पे रेंजेस का फिर से दोबारा रीडिफाइन किया हुआ है, ठीक है। इसके जो यहाँ पे आपके माउंटेन रेंजेस हैं, बड़े बड़े रेंजेस हैं, माउंट एवरेस्ट सबसे हाईएस्ट माउंटेन रेंज है, तो ये कहाँ पे आता है आपका, ओके। उसके साथ साथ ग्रेटर हिमालयाज, उसके साथ फिर ग्रेटर हिमालय में कौन कौन से रेंजेस आ रहे हैं, लेसर हिमालय में कौन कौन से रेंजेस आ रहे हैं, शिवालिक्स में कौन कौन से आ रहे हैं, और साथ में यहाँ से रिवर भी आपको निकलते हुए दिख रहे हैं, लेकिन ये हमारा नेक्स्ट पोर्शन हम इसको बाद में करेंगे, पहले हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये जो सारे फैक्ट्स एंड फीचर्स हैं इनको हमने टू द पॉइंट करना है। और सबसे बड़ी बात है, जब आप इंट्रोडक्टरी पार्ट को देखोगे आपको लगता है कि कहीं पे आप कमेंट्स के थ्रू बता सकते हो कि सर यहाँ पे ये चीज़ हमें ज़रूरी समझनी, तो मैं उसके उसी तरीके से आपको बताऊंगा कि हाँ भाई हम इसको ऐसे कंटिन्यू कर सकते हैं, ओके। तो आज के लिए काफ़ी इतना ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा हो गया। तो हमें जो भी चीज़ें करनी हो एज़ पर क्या करनी है, सिलेबस के हिसाब से करनी है, जितना हमारे सिलेबस में दिया है उतना ही हमने करना है, उसके बाहर हमने नहीं जाना है। और फैक्ट्स हमने पढ़ने हैं, डायरेक्टली हमने जो फैक्ट्स हैं उन, उन उनको पढ़ना है, हमने फैक्ट्स से यहाँ वहाँ नहीं जाना है, हमने टोटली फैक्ट्स के ऊपर बिल्कुल फोकस करना है और जो भी फैक्चुअल थिंग्स हैं उनको ही पढ़ना, और जो एग्जाम के रेलेवेंट में है। हमने ये नहीं करना कि हमने काफ़ी ज़्यादा नोट्स बना के बल्क बना लेना और जब फाइनल में एग्ज़ाम होगा हमारा तो एग्ज़ाम में जाके हमें टाइम ही ना मिले। एक और चीज़ शेयर करूँगा, सिक्सटी परसेंट हम क्या करते हैं, प्रिपरेशन करते हैं, फोर्टी परसेंट जो होता है हमारा क्या होता है, रिवीजन होता है, एज वेल एज क्या होता है जो हम मॉक टेस्ट देते हैं या प्रैक्टिस करते हैं। तो जब ये दोनों चीज़ें हम करेंगे तब जाके हम क्या होंगे, एग्ज़ाम में सक्सेसफुल हो सकते हैं। लेकिन तभी पॉसिबल है जब हम टू द पॉइंट सिक्सटी परसेंट पढ़ेंगे, फोर्टी परसेंट को भी टाइम देंगे, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तभी कंप्लीट होगा। और जब हम इस फोर्टी परसेंट को भी टाइम देंगे, इट मीन्स दैट हमारा सक्सेस हमारे हाथ में है। मोस्टली जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत अच्छी मेहनत करते हैं, लेकिन वो इस सिक्सटी परसेंट में ही फंसे रह जाते हैं, उनको फोर्टी परसेंट तक पहुंचने का मौका नहीं मिलता है। जो ये सिक्सटी और फोर्टी कर लेते हैं बट वो क्या नहीं कर पाते हैं, वो प्रैक्टिस नहीं टाइमली, क्योंकि उनको वो सिलेबस इतना ज़्यादा पढ़ चुके होते हैं, क्योंकि उनके पास उतना टाइम नहीं रहता कि वो इसको प्रैक्टिस करें और प्रॉपर हर यूनिट को, हर एक पैरामीटर को टच कर सकें। तो आज हमारा जो है मतलब जून का महीना शुरू हो गया है, जून वन है आज हमारा। अगर हम चाहते हैं कि हम आने वाले जुलाई मंथ तक अपना सिलेबस जो उसको टू द पॉइंट करें, तो हर डे हमने क्या करना है, एक शेड्यूल बना के प्रॉपर तरीके से हर टॉपिक को, उसके इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स क्वेश्चंस को क्या करना है, लाइन आउट करके उनको करना प्रॉपर तरीके से। और एग्जाम को क्वालिफाई करने का सक्सेस यही है, आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे वो आपका नॉलेज गेन करेगा, लेकिन आप जितना ज़्यादा स्मार्ट वर्क करोगे वो आपको क्या करेगा, हेल्प करेगा एग्जाम को क्वालिफाई करने में। तो थैंक्स ए लॉट। अगर यहाँ पे आपको लगता है कहीं पे कोई चीज़ गलत है या कहीं पे आपको रेक्टिफिकेशन, हमें रेक्टिफिकेशन करने की ज़रूरत है, कहीं पे आपको लगता है कि ये चीज़ें ऐड होनी चाहिए, तो आप कमेंट में बता सकते हो। Thank you.